नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का Indian Flying के इस वक्त की नई अपडेट में। आज के इस वीडियो में आप सभी लोग के साथ शेयर करने वाले हैं कि एयरलाइंस और ट्रैवल से कौन-कौन सी बड़ी अपडेट निकल कर सामने आ रही है। पहली बड़ी खबर की जानकारी कनाडा से जान लेते हैं। जो लोग भी कनाडा के लिए ट्रैवल करके जा रहे हैं उन सभी लोगों के लिए एक अच्छी खबर सामने आ रही है। आपको बता दें कि कैनेडियन गवर्नमेंट के द्वारा जुलाई महीने तक रैंडम कोरोना वायरस टेस्ट जो किया जा रहा था उसके ऊपर फ़िलहाल के लिए रोक लगा दिया गया है। जी हाँ दोस्तों, हमने बीते कल की वीडियो में आपको इसके बारे में जानकारी दी थी कि इस समय कनाडा के टोरंटो एयरपोर्ट पर Passengers की काफ़ी ज़्यादा भीड़ देखी जा रही है, क्योंकि वहाँ पर स्टाफ की कमी है और बहुत सारे लोगों को काफ़ी ज़्यादा समय तक वेट करना पड़ रहा है। इन सभी चीज़ों को देखते हुए कैनेडियन गवर्नमेंट जो है अब रैंडम कोरोना वायरस टेस्ट को फ़िलहाल के लिए बंद कर रही है। फ्रेंड्स, अगली खबर की जानकारी गोवा से सामने आ रही है। आपको बताना चाहेंगे कि गोवा में एक और एयरपोर्ट की शुरुआत सितंबर महीने से होने जा रही है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर गोवा एक काफ़ी छोटा राज्य है, लेकिन इसके बावजूद भी गोवा में एक और एयरपोर्ट की शुरुआत की जा रही है, जिसके माध्यम से जो लोग भी गोवा घूमने के लिए जाना चाहते हैं अब वो इन दोनों एयरपोर्ट में से किसी भी एक एयरपोर्ट को चूज़ करके वहाँ पर ट्रैवल करके जा पाएंगे। फ़िलहाल के लिए यहाँ पर जो खबर सामने आ रही है उसके अनुसार बताया जा रहा है कि गोवा का ये दूसरा एयरपोर्ट जहाँ से उड़ानें अब सितंबर महीने से चालू हो सकती हैं। फ्रेंड्स, आगे बढ़ते हैं और अगली खबर की जानकारी भारत में कोरोना वायरस केसेस को लेकर सामने रही है। आपको बता दें कि भारत में लगातार कोरोना वायरस के नए केसेस रिपोर्ट हो रहे हैं। अभी की जो खबर सामने आ रही है उसके अनुसार बताया जा रहा है कि बीते कल 8000 से अधिक नए कोरोना वायरस के केसेस सामने आए हैं और इस समय भारत में एक्टिव कोरोना वायरस के टोटल केसेस की संख्या बढ़कर 40,000 से अधिक हो चुकी है। आपको बता दें कि इस समय सबसे ज़्यादा कोरोना वायरस के केसेस महाराष्ट्र से सामने आ रहे हैं। एक और अपडेट यहाँ पर ताइवान जाने वाले लोगों को लेकर जान लेते हैं। जो लोग भी ताइवान के लिए ट्रैवल करना चाहते हैं उन सभी लोगों के लिए एक अच्छी खबर सामने आ रही है। ताइवान की गवर्नमेंट अब क्वारंटीन के नियमों को बदलने जा रही है। इससे पहले जो लोग भी ताइवान के लिए ट्रैवल कर रहे थे उन सभी लोगों को सात दिन का क्वारंटीन में रहना पड़ता था, लेकिन अब यहाँ पर ताइवान की गवर्नमेंट क्वारंटीन के नियमों को कम करके केवल तीन दिन के लिए कर रही है। यानी कि यदि अब आप ताइवान के लिए ट्रैवल करेंगे तो आपको केवल तीन दिन ही क्वारंटीन में रहना पड़ेगा। अगली और आखिरी खबर की जानकारी नई मुंबई International Airport को लेकर सामने आ रही है। आपको बता दें कि मुंबई में बनने वाला एक और एयरपोर्ट, उसको लेकर एक काफ़ी अच्छी अपडेट सामने आ रही है, जिसमें बताया जा रहा है कि नई मुंबई एयरपोर्ट ने एक नया माइलस्टोन टच कर लिया है, जिसके अनुसार एयरपोर्ट को जो रिक्वायर्ड ज़मीन की ज़रूरत थी अब वो ज़मीन यहाँ पर एयरपोर्ट को मिलने जा रही है, जिसके बाद अब नई मुंबई एयरपोर्ट पर वहाँ पर भी कंस्ट्रक्शन स्टार्ट हो सकता है।
ये जो खबर सामने आ रही है ये सिडको की तरफ से सामने आई है, जहां पर उन्होंने तकरीबन 5000 फैमिलियों को अलग जगह पर शिफ्ट करने का फैसला ले लिया है और उससे जो भी ज़मीन खाली हो रही है वो ज़मीन अब नई मुंबई एयरपोर्ट को मिलने जा रही है। आपको बता दें कि आ रही डेट के अनुसार नई मुंबई इंटरनेशनल एयरपोर्ट साल 2023 तक ऑपरेशनल हो जाएगा और यहाँ से साल 2024 तक फ़्लाइटें चालू हो जाएंगी।